हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी? आइए हम अपनी एक्सरसाइज को कंटिन्यू करते हैं। Exercise 13.2 question number fourth. Statement हमारे पास क्या गिवन है? कोई स्टेट है, उसके अंदर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स और टीचर का रेशियो गिवन है और ये हमारे पास नंबर ऑफ स्टेट्स है। हमें क्या फाइंड आउट करना है? मीन फाइंड आउट करना है और मोड फाइंड आउट करना है और उसको इंटरप्रिटेट करना है। ठीक है, सबसे पहले हम फाइंड आउट करते हैं बच्चा मीन। मीन कैसे फाइंड आउट करते हैं? सबसे पहले देखिए, हमें पता है मीन निकालने का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है? ए प्लस ए हमारे पास क्या होती है? Assumed value plus summation of F I D I upon summation of F I. ये हमारे पास क्या होता है? मीन निकालने का फॉर्मूला। सबसे पहले आप क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले हमेशा फॉर्मूला लिखिए ताकि आपकी कैलकुलेशन कम से कम हो और मिस्टेक्स भी बहुत ज्यादा कम से कम हो। ठीक है, अब देखिए नंबर ऑफ स्टेट को हम किसे डिनोट करते हैं? एफ आई से डिनोट करते हैं। ठीक है, अब हमें क्या निकालना है? सबसे पहले हम क्या निकालते हैं? एक्स आई। एक्स आई हमारे पास क्या होता है? इंटरवल। ठीक है, सबसे पहले हम क्या निकालते हैं? इंटरवल। इंटरवल को किससे डिनोट करते हैं? एक्स आई से डिनोट करते हैं। ठीक है, इंटरवल देखिए अब हम कैसे निकालेंगे? Upper limit plus lower limit divided by में टू। लोअर लिमिट हमारे पास क्या है? फिफ्टीन। अपर लिमिट हमारे पास क्या है? Twenty. Fifteen plus twenty thirty five, thirty five divided by में टू कितना हो जाएगा? Seventeen point five. Similarly upper limit plus lower limit divided by में two, twenty plus twenty five forty five, forty five divided by में टू हमारे पास क्या हो जाएगा? Twenty two point five. Similarly twenty five plus thirty divided by में टू कितना हो जाएगा हमारे पास? Twenty seven point five. Next same यही करना है, thirty plus thirty five divided by में टू कितना हो जाएगा? Thirty two point five. Thirty five plus forty divided by में टू कितना आ जाएगा हमारे पास? Thirty seven point five. Similarly हमारे पास क्या हो जाएगा? Forty two point five, next forty seven point five और लास्ट फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। ठीक है, कुछ भी नहीं करना है, just upper limit plus lower limit divided by में टू। जो लोअर लिमिट होती है आगे वाली होती है और जो अपर लिमिट होती है पीछे वाली होती है। दोनों को ऐड करके टू से डिवाइड करके हम इंटरवल निकाल लेंगे। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, कुछ अज्यूम करते हैं ए बीच वाली वैल्यू, तो हम क्या अज्यूम करेंगे? देखिए हम बीच में अज्यूम कर लेते हैं थ्री, तीन नीचे से छोड़ देते हैं, तीन ऊपर से, बच गई ये दो वैल्यू, इन दोनों में से हम इसको अज्यूम कर लेते हैं। आपकी मर्जी, आप थर्टी सेवन पॉइंट फाइव भी अज्यूम कर सकते हैं। ये हमने क्या अज्यूम कर लिया? ए। ठीक है, अब क्या निकालते हैं हम? डाइवेशन। डाइवेशन कैसे निकालते हैं? इंटरवल में से हम अज्यूम्ड वैल्यू को माइनस करते हैं। ठीक है, ये क्या होता है? डाइवेशन। अब फर्स्ट केस में हमारे पास एक्स आई क्या है? थर्टी सेवन पॉइंट फाइव और अज्यूम हमने क्या किया है? थर्टी टू पॉइंट फाइव। तो seventeen point five minus thirty two point five कितना हो जाएगा हमारे पास? माइनस फिफ्टीन। सिमिलरली नेक्स्ट केस भी ऐसे 22.5 में से ए की वैल्यू माइनस कर देंगे 32.5 कितना हो जाएगा हमारे पास? माइनस टेन। ये हमने एक आपको करके दिखा दिया है। नेक्स्ट को आप खुद सोल्व करके देखिए, जस्ट माइनस करना हमें और कुछ भी नहीं करना। नेक्स्ट देखिए 27.5 में से 32.5 माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा? माइनस फाइव। अब 32.5 में से 32.5 माइनस करेंगे क्योंकि एक्स आई हमारे पास यही है और अज्यूम भी हमने यही किया है तो ज़ीरो। नेक्स्ट 37.5 में से 32.5 माइनस करेंगे तो प्लस फाइव, 42.5 में से 32.5 माइनस करेंगे तो 10 और 47.5 में से 32.5 माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? 15। सिमिलरली 52.5 में से हम 32.5 को माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? 20। ये हमारे पास क्या हो जाएगा? डेविएशन। अब हम क्या करते हैं? फ्रीक्वेंसी की डेविएशन के साथ मल्टीप्लाई। एफ I D I निकाल लेंगे। F I D I, F I हमारे पास क्या है? ये डेविएशन हमने निकाल लिया दोनों की मल्टीप्लाई। ये थ्री, थ्री की माइनस फिफ्टीन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर्टी फाइव, एट की माइनस टेन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस एटी, नाइन की माइनस फाइव के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर्टी फाइव, टेन की जीरो के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो, ठीक है, थ्री की फाइव के साथ करेंगे तो फिफ्टीन, जीरो की टेन के साथ जीरो, जीरो की फिफ्टीन के साथ जीरो, टू की ट्वेंटी के साथ फोर्टी, ठीक है। अब हमें क्या चाहिए? Summation of F I D I. जो हमने एफ I D I निकालना है इसका समीशन यानी इन सबको ऐड करना है। तो summation of F I D I हमारे पास क्या हो जाएगा? जब हम सबको ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा? माइनस वन हंड्रेड फिफ्टीन। और नीचे हमें क्या चाहिए? समीशन ऑफ एफ आई। ये हमारे पास एफ आई है, इसका समीशन करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा? समीशन ऑफ एफ आई, इन सबको ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? थर्टी फाइव। अब हमारे पास अज्यूम्ड वैल्यू भी है, summation F I D I भी हमने निकाल लिया, समीशन ऑफ एफ आई भी हमारे पास है। फॉर्मूले के अंदर वैल्यू पुट करके आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले अज्यूम्ड वैल्यू ए हमने क्या अज्यूम किया है? Thirty two point five, thirty two point five plus summation of F I D I, F I D I हमारे पास क्या है? Minus one hundred fifteen upon summation of F I, F I हमारे पास क्या है? थर्टी फाइव। अब देखिए इसको फाइव से कैंसिल कर देंगे, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव। तो हमारे पास ये क्या हो जाएगा यहाँ पे? Thirty two point five minus twenty three divided by में सेवन। ट्वेंटी थ्री को सेवन से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? थ्री पॉइंट टू एट। अब thirty two point five minus three point two eight हमारे पास क्या हो जाएगा? Twenty nine point twenty two. ये हमारे पास क्या हो जाएगी? Mean value.
अब देखिए स्टूडेंट्स, सेकंड हमें क्या फाइंड आउट करना है? मोड फाइंड आउट करना है। Same number of an teachers, number of an states हमने लिख ली। अब मोड हमारे पास क्या होता है? जो मैक्सिमम टाइम रिपीटिशन होता है, ठीक है। सबसे पहले देखिए हम मोड का फॉर्मूला लिख लेते हैं। मोड का हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है? Lower limit L plus F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two into में एच। एच हमारे पास क्या होता है? इंटरवल यानी हाइट, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले हम क्या निकालेंगे? इसकी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी। मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी हमारे पास क्या होती है? मोड। अब देखिए अब देखिए मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी हमारे पास क्या है? टेन, और इसका इंटरवल हमारे पास क्या है? थर्टी से थर्टी फाइव। तो हम कैसे लिखते हैं? देखिए मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी इज टेन, सबसे हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी हमारे पास यहाँ पे क्या है? टेन है, तो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी इज टेन, और टेन कौन से इंटरवल के अंदर लाई कर रही है? थर्टी से थर्टी फाइव। तो लाइज इन इंटरवल, कौन से इंटरवल के अंदर लाई कर रही है? थर्टी से हमारे पास थर्टी फाइव। तो जो इस इंटरवल को अब हम क्या बोलेंगे? इसकी मॉडल क्लास। तो हमारे पास अब मॉडल क्लास क्या हो जाएगा? थर्टी से थर्टी फाइव, ये हमारे पास क्या हो जाएगा? मॉडल क्लास, ठीक है। अब एल हमारे पास क्या होती है? लोअर लिमिट होती है मॉडल क्लास की। मॉडल क्लास हमारे पास क्या है? थर्टी से थर्टी फाइव, तो इसकी लोअर लिमिट हमारे पास क्या हो जाएगी? थर्टी। तो एल की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी? थर्टी, ठीक है। अब देखते हैं एफ वन। एफ वन हमारे पास क्या होता है? जो हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी होती है। हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी हमारे पास क्या है? टेन है, तो एफ वन हमारे पास क्या हो जाएगा? टेन। अब एफ वन से एक ऊपर हमारे पास क्या होता है? एफ जीरो, और इसके एक बाद हमारे पास क्या होता है? एफ टू। तो एफ जीरो की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी? नाइन, और एफ टू की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी? थ्री। तो एफ जीरो हमारे पास आ जाएगा नाइन, और एफ टू की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी? थ्री। सिर्फ आपको यहीं पे प्रॉब्लम होगी कि हम फ्रीक्वेंसी कैसे किस कौन सी एफ जीरो है, कौन सी एफ वन है, कौन सी एफ टू है। जो एफ वन होती है वो जो सबसे मैक्सिमम होती है वही होती है। मैक्सिमम हमारे पास यहाँ पे क्या है? टेन। तो टेन हमारे पास क्या है? एफ वन। इसे एक पहले एफ वन से पहले हमारे पास क्या होता है? एफ जीरो, और एफ वन के बाद एफ टू। तो एफ वन की वैल्यू हमारे पास नाइन है, एफ जीरो क्या है? एफ वन हमारे पास टेन है, एफ जीरो हमारे पास क्या है? नाइन, और एफ टू की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी? थ्री।
अब बच गया हमारे पास एच एच हमारे पास क्या होता है? हाइट ऑफ़ इंटरवल कितने का डिफरेंस है? Twenty minus fifteen five twenty five minus twenty five thirty minus twenty five five तो हर एक के बीच में कितने का डिफरेंस है? फाइव तो हाइट ऑफ़ इंटरवल हमारे पास क्या हो जाएगी? फाइव ठीक है, अब जस्ट हमें मोड के अंदर इस फॉर्मूले के अंदर वैल्यू पुट करनी है। अब देखिए एल एल हमारे पास क्या है? Thirty plus F one minus F zero F one हमारे पास क्या है? Ten minus F zero F zero हमारे पास क्या है? नाइन टू इंटू में एफ़ वन टू इंटू में ten minus F zero F zero हमारे पास क्या है? Nine minus F two F two हमारे पास क्या है? थ्री इंटू में एच एच की वैल्यू हमारे पास क्या है? फाइव ठीक है, अब देखिए thirty as it is plus ten minus nine one two into में ten twenty twenty minus nine minus three अब देखिए टू इंटू में ten twenty minus nine minus nine और माइनस थ्री हमारे पास क्या हो जाएगा? माइनस ट्वेल्व इंटू में फाइव यहाँ पे क्या हो जाएगा? Thirty plus five upon twenty में से ट्वेल्व को माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा? एट फाइव डिवाइडेड बाय में eight thirty as it is जब हम फाइव को एट से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा? पॉइंट सिक्स टू फाइव अब thirty plus point six two five हमारे पास कितना हो जाएगा? Thirty point six two five ये हमारे पास क्या आ जाएगा? मोड आ जाएगा। अब इसको इंटरप्रिटेट कैसे करेंगे? कैसे लिखते हैं मोड को? मोड हमारे पास क्या होता है? जो मैक्सिमम टाइम रिपीटिशन होता है। तो हम इसको इंटरप्रिटेट करके कैसे लिखेंगे? देखिए, हम इसको लिखेंगे most student teacher ratio is thirty point six two five क्योंकि मोड हमारे पास क्या होता है? जो मैक्सिमम टाइम रिपीटिशन होता है। तो जो मोस्ट स्टूडेंट टीचर रेशियो है, वो हमारे पास क्या आ जाएगी? Thirty point six two five इस तरीके से हम मीन भी निकाल सकते हैं किसी भी स्टेटमेंट का और मोड भी निकाल सकते हैं। अगर आपको कुछ डाउट हो तो बच्चा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिए और निहान क्लासेस को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.